हेलो किड्स, मैं शबीना टीचर और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ऐसी कहानी जो आपको ये सिखाती है कि सुनी सुनाई बातों पर कभी यकीन नहीं करना चाहिए। जो चीज़ आप आँख से देखते हैं, समझते हैं, उन्हीं बातों पर यकीन करना चाहिए और बिना किसी बात के आपको किसी पे शक नहीं करना चाहिए। तो कहानी ऐसी है, एक चूज़ा था, छोटा सा। एक बार वो आम के पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। दोपहर का समय था, वो सुस्ता रहा था। अचानक तेज बादल, बारिश का मौसम बना। उसको लगा कि अब ज़रूर बारिश होगी तेज़ और उसको ठंडी ठंडी हवा अच्छी लग रही थी। वो लेटा रहा। कुछ देर बाद आसमान में बिजली कड़कने लगी, बादल गरजने लगे और उसके सिर पे कुछ गिरा। उसने ये भी नहीं देखा कि उसके सिर पे क्या गिरा है। वो अचानक उठा और जंगल की तरफ भागने लगा। वो दौड़ता जा रहा था और चिल्लाता जा रहा था कि सब भागो और बच्चों, आसमान गिर रहा है। रास्ते में उसको खरगोश मिला। खरगोश ने पूछा, क्यों चूजे भाई, आप क्यों भाग रहे हो? उसने कहा, आसमान गिर रहा है, भागो और अपनी जान बचाओ। अब चूजे के साथ खरगोश भी भागने लगा। आगे भागने लगे, बंदर एक पेड़ पे बैठा हुआ था। बंदर ने पूछा, अरे आप दोनों कहाँ भाग रहे हो? अब खरगोश ने कहा, अरे आसमान गिर रहा है, भागो। बंदर भी भागने लगा। आगे पहुंचे, एक लोमड़ी चली आ रही थी। लोमड़ी ने पूछा, तुम लोग क्यों भाग रहे हो? इस बार बंदर ने कहा कि भागो भागो, आसमान गिर रहा है। अब ये चारों तेजी से भाग रहे थे। अचानक उधर से जंगल का राजा शेर आ रहा था। शेर ने सबको रोका, पूछा, क्यों कहाँ भाग रहे हो? लोमड़ी ने कहा, महाराज अपनी जान बचाइए, आसमान गिर रहा है। शेर को हंसी आ गई। शेर हंसने लगा। उसने कहा, किसने देखा आसमान गिरते हुए? लोमड़ी ने कहा, बंदर ने देखा। शेर ने बंदर से पूछा। बंदर ने कहा, मैंने नहीं, खरगोश ने देखा। शेर ने खरगोश से पूछा। खरगोश ने कहा, मैंने नहीं, चूजे ने देखा। शेर ने चूजे से पूछा, बताओ आसमान गिर रहा है? चूजे ने कहा, हाँ आसमान गिर रहा है। तो बोले, कहाँ है आसमान? बोले, उसका एक टुकड़ा मेरे ऊपर गिरा था। शेर ने कहा, बताओ वो टुकड़ा कहाँ है? चूजे ने कहा, वो तो वहीं पर है जहाँ मैं लेटा हुआ आराम कर रहा था। शेर ने कहा, ठीक है चलो मुझे वो जगह दिखाओ। और शेर हंसने लगा। अब पांचों उस जगह पे पहुंचे जहाँ चूजा आराम कर रहा था और उसके ऊपर आसमान गिरा था। जब पांचों पहुंचे, चूजे ने कहा, मैं यहाँ लेटा हुआ था और अचानक बादल गरजने लगे और मेरे ऊपर कुछ गिरा। देखा कहाँ गिरा? चूजे ने बताया, मैं यहाँ लेटा हुआ था। शेर जोर जोर से हंसने लगा और उसने अपने हाथ में आम उठाया और कहा, चूजे महाराज ये आम था जो आपके सिर पे गिरा था और आप बिना देखे ये कह के भाग रहे थे कि देखो देखो आसमान गिर रहा है। फिर उसने चारों को खूब डांट लगाई और कहा, जब तक आप अपना यकीन बराबर नहीं कर लेते हो, आपको पक्का ये नहीं मालूम होता है कि क्या बात है, तब तक आपको इस तरह की अफवाहें नहीं फैलानी चाहिए।
चारों ने शेर से माफ़ी मांगी और सबने ये कसम खाई कि आज के बाद वो सुनी सुनाई बातों पे यकीन नहीं करेंगे। तो बच्चों, आप भी कभी भी किसी की शिकायत करते हो तो मनगढ़ंत कहानियाँ बिल्कुल ना बनाएं। मैं अगली कहानी के साथ आपसे फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।